तो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खबर है, गुड न्यूज़ है कि आपकी जो सी एस ए बी है, ओके, और आपकी जो bihar engineering है, आप दोनों में अपीयर हो सकते हो और टाइम की आप लोगों के पास एकदम कमी नहीं है। पहले जो था शेड्यूल उस हिसाब से 9 या 10 को आपका फर्स्ट राउंड आ रहा था bihar engineering में और सी एस ए बी की काउंसलिंग आई भी नहीं थी, लेकिन अब अपडेटेड जो है वो शेड्यूल आ चुकी है। और मैं आपको बता दूं कि देखिए, जिन बच्चों की रैंक अगर 1.5 लाख तक, 1.5 लाख तक है और अगर आप चाहते हैं कि आप सी एस ए बी में भी अपीयर हो तो आप अपीयर हो सकते हैं। ओके, तो it's a golden opportunity for those students जिनकी रैंक 1.5 लाख या फिर इवन अप टू 2 लैक्स है, क्योंकि उन्हें चांसेस रहती हैं कि सी एस ए बी में एक डिसेंट कॉलेज या फिर ब्रांच मिल जाए। ओके, तो अपडेटेड जो अब शेड्यूल आ चुकी है वो है कि 9 तारीख से फिर आपकी रजिस्ट्रेशन शुरू होगी। जो बच्चों पे, जो बच्चे पहले रजिस्ट्रेशन कर चुके थे उनके लिए कोई बात नहीं, और मीन्स वो फिर से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं 16 तक। ओके, 16 तारीख तक लास्ट डेट है, आप 16 तक फिर से 7 दिन आपको दिया गया है, आप अपना रजिस्ट्रेशन कर ले। सो ये एक छोटी लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आप सभी को देनी थी। And thanks for watching the video and subscribe to this channel NyaNew.